श्रीमद् भागवत कथा के तीसरे दिन विधायक रामेश्वर शर्मा ने विधिवत व्यासपीठ की पूजा अर्चना की और आशीर्वाद लिया। कथा प्रारंभ आरती के दौरान एमआई की सदस्य श्री कृष्ण मोहन सोनी सहित गणमान्य नागरिक समाज सेवी मौजूद थे। श्रीमद् भागवत कथा में आचार्य श्री मृदुल कृष्ण शास्त्री ने प्रवचन में कहा कि पितृपक्ष में वर्षा का होना पितरों की प्रसन्नता का कारण होता है। पितृपक्ष में कोई तर्पण कर पाता है और कोई नहीं कर पाता, लेकिन इंद्र देवता ने आज सभी पितरों का तर्पण कर दिया है। यह शुभ संयोग है कि एक ओर इंद्र वर्षा कर रहे हैं तो दूसरी ओर यहाँ श्रीमद् भागवत भक्ति की वर्षा हो रही है। आचार्य श्री ने कहा कि झूठ बोलने वालों की आयु कम होती है, सत्य बोलने वाला व्यक्ति चरित्रवान होता है। सत्यव्रत सबसे बड़ा व्रत है, इसे अपने जीवन में पालन करें। मंदिर पर शिखर अवश्य होना चाहिए, उस शिखर पर ध्वजा भी होनी चाहिए। उस ध्वजा और शिखर के दर्शन करने से आपकी जयकार होती है। कन्या धन का जिस घर में सम्मान होता है उस घर में भगवान वास करते हैं।